दोस्तु हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तु दोस्तु आज हम बात करने वाले हैं संत्रा खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो संत्रा और उसका जोस देखने में जितना अच्छा लगता है यह हमारे स्वास्ते के लिए भी उतना ही अच्छा है संत्रा वितामिन सी का बंडार है और यह आसानी से बाजार में मिल जाता है संत्रे के बहुत सारे लाब हैं इसके बहुत सारे उपयोग हैं तो आईए हम जानते हैं संत्रे के क्या-क्या फाइदे और नुकसान है और इसका उप्योग हम किस किस तरह कर सकते हैं दोस्तो आईए जानते हैं संत्रा खाने के फाइदों के बारे में दोस्तो संत्रा हाई बीपी के मरीज के लिए फाइदे मद हैं गर्बवती महीला के लिए भी संत्रा का जूस बहुत फायदे मद होता है संत्रा कप को बाहर निकालने में मदद करता है यह मोसम परिवर्तन के कारण होने वाले संकर्मन से भी हमें बचाता है संत्रा में विटामिन C और विटामिन D होता है जिसके कारण इसका जूस हमें तरो ताजा रखता है गठिया के मरीज के लिए भी संत्रे का जूस फाइदे मद है संत्रे करस हमारे सरीर में नई कोसी काएं बनाने में मदद करता है पेची सोने पर संत्रे के जूस में बकरी का दूद मिला कर पीने से फाइदा पहुंसता है दोस्तो संत्रे का नियमी सेवन बावसी रोग्यों के लिए भी फाइदे मन्द है बच्चों को संत्रे का जूस जरूर पिलाना चाहिए यह उनके विकास में मदद करता है दोस्तो संत्रे के चिलके को सुखा कर चूरन बना कर उस चूरन को गुलाब जल के साथ मिला कर थोड़ी देर चहरे पर लगाने से चहरा साप और चमकदार हो जाता है गर्बवती महिला यदी संत्रे या संत्रे की रसका नियामी सेवन करती हैं तो उसे परसव के समय कम दर्द होता है और बच्चे पर भी सकारात्मक परभाव पड़ता है दोस्तो गैस अपची जोडों के दर्द आदी में भी संत्रे का जूस बहुत पाइदा पहुंचाता है दोस्तो जब छोटे बच्चे के दात निकल रहे हो और इसी कारण उन्हें दस्त हो तो भी संत्रे करस रहत पहुंचाता है